पाउजबेन्यू कोट ने दिल्री उत्पाथ शुल्क नीती से जुड़ी CBI और ED केस में रगुलर जमानत की मांग की है वाली मनीश दे सौधिया की जमानत याचका पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है कोट को 30 एपल को फैसला सुनाए जाएगा सुनवाई के दौरान ED के वकील ने स्पेशल जज कावेरी बाजवा से कहा कि सुप्रीम कोट हाई कोट ने सिसौधिया को केस का मास्टरमाइन माना है कोट ने माना है कि वे जाच को प्रभावित करेंगे मनीश चराब नीती घोटाला केस में तेहार में बंध है सिसौधिया को के इंद्रिय जाच बियोरंड 26 फरवरी 2023 को गरफतार किया था वही एडी ने 9 मार्च 2023 को CBI की F.I.R. से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में सिसौधिया को गरफतार किया था 28 फरवरी 2023 को सिसौधिया ने दिल्ली कैबिनेट से स्तीफा दे दिया था सिसौधिया जमानत के लिए दिल्ली हाई कोट से लेकर सुप्रीम कोट तक याचिका लगा चुके है लेकिन हर बार उनकी याचिका खारिज हो गई है मार्च 2024 में सिसौधिया ने ट्राल कोट में दोबारा जमानत अरजी लगाई है जस पर सुनवाई अभी बाकी है